नमस्कार स्वागत आपका हमारे खास कारिकरम सत्य पे सत्य में मैं हूँ अब्धेश सबसे पहले बात करते हैं आजबगर की यहां पर बेटी जिया राय ने अरब सागर में तैरने का नया रिकॉर्ड बनाया जिया ने 8 गंटे 36 मिनट में मुंबाई के वरली से लिंक से गेट किर्टीमान ने स्थापित किया जेया महज 12 साल की हैं लेकिर इतनी छोटी सुम्र में विश्व रिकॉर्ड काइब कर एक मिसाल के इस पर अब कि अब बढ़े बेटिया बढ़े बेटिया और नए कृतिमान स्थापित करे बेटिया ऐसा ही कुछ कर दिखाया है आजमगर की बेटी दिव्यांग जिया राय ने स्पेक्ट्रम डिसॉर्डर से ग्रसित जिया ने वर्ली से लिंक से गेटवे ओफ इंडिया तक की 36 किलोमीटर की दूरी सबसे कम समय में पार कर एक नया विश्व रिकॉर्ड कायम किया रहा थे महराष्टु तैराकी संग की तरफ से आयोजेत इस प्रतियोगिता में जिया ने सुबह 3 बच कर 50 मिनट पर तैराकी शुरू की दून की पक्की और मजबूत इरादे के साथ जिया लगतार 8 गंटे 36 मिनट तक तैरती रही और गेटवे ओफ इंडिया पर पहुँशने के साथ ह जिया ने एक नया कृतिमान इस्थापित कर दिया जिया के इस कृतिमान से आज पूरा परिवार और पूरा गाउं बेहत खुश है जिया इससे पहले भी कई रिकॉर्ड इस्थापित कर चुकी है 15 फरवरी 2020 को एलिफेंटा द्वीब से गेटवे ओफ इंडिया के बीच 14 कीमी की दूरी को मात्र 3 गंटे 27 मिनट में तैकर जिया विश्वर रिकॉर्ड बना चुकी है जिया समंदर में 14 किलोमीटर की दूरी तैकरने वाली सबसे कम उम्र की सबसे तेज तैराक मानी जाती है वही गिनेज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जिया राय का नाम दर्ज है जिया के पिता नेवी आफिसर मदन राय आजमगड की सगडी तहसील के गावाली मुद्दीन पूर के रहने वाले हैं और अपनी पत्नी और बेटी जिया के साथ मुंबई के कुलाबा में रहते हैं डिव्यांग जिया बचपन से ही स्पेक्टरम डिसॉर्डर से गरसी थे लेकिन नेवी में नियुक तुनके पिता का उन्हें हमेशा साथ मिला पिता के साथ ही पूरा परिवार समय समय पर जिया को आगे बढ़ने का होसला देता रहा जिया की सफलता से आज पूरा परिवार खुश है और उनका मानना है कि लड़कियों को पढ़ाई के साथ साथ हर छेत्र में अपना पर्चम लहराना चाहिए एबीपी गंगा के लिए आजम गड़ से खुर्रम नुमानी की रिपोर्ट कहते हैं कि कुछ कर गुजरने का जजबा और होसले बुलंद हो तो ना मुमकुन भी मुमकिन हो सकता है गोरकपुर के किसान के बेटे ने छोटी उम्र में ही वो बड़ा काम कर दिया जिससे गाउं के युवाओं के लिए वो प्रेणा सोथ बन गया ये है गोरकपुर के चौरी-चौरा तहसील के अहिरॉली गाउं के रहने वाले हरीकेश मौरे जो गाउं की पकडंडियों पर दोड़ते हुए अमेरिका तक पहुश गए साल 2017 में हरीकेश ने अमेरिका में आयूच हाफ मेराथौन में दूसरा इस्थान हासिल किया था तो उस वक्त वहां उन्हें स्कॉलर्शिप बिल गई तब ही से वो अमेरिका के टेक्सोस में हैं और उलम्पिक की तैयारियों में जुटे हैं इस बीच उन्हें कीनिया, नाइजीरिया जैसे तमाम देशों की यात्रा की और इस दोरान उन्हें दूसरे देश से खेलने का ओफर मिला लेकिन हरीकेश का सपना है कि साल 2021 के ओलम्पिक में भारत के लिए स्वन पदक हासिल कर सके इसलिए उन्हें उन्हें सारे ओफर ठुकरा कर इस समय अमेरिका में 2021 ओलम्पिक की तैयारी कर रहे हैं अमेरिका से भेज़े का इवरीडियो संदेश में हरीकेश ने बताया कि उनका सपना है कि एक दिन वो देश के लिए स्वन पदक ला सके मेरे लिए बहुत सान की बात होगी देश के लिए बहुत सान की बात होगी और वो तीरंगा लेकर लिए मैं अपने सीने पर भारत के लिए गोड़ जी सकूँ कोरोना महमारी में जब हालाद बद देए तो हरीकेश को अमेरिका से मिलने वाले स्कॉलर्शिप भी बंद हो गए और उनके सामने एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो गए तब उनके सपने को पूरा करने के लिए उनके पिदा ने खेद बेच कर हरीकेश को साड़े छे लाख रुपे भीजे लेकिन उन्हें इस बात का मलाल है कि सरकार की ओर से उन्हें कोई भी मदद नहीं मिली हम मंत्रियों के पास तमाम विधायकों के पास धड़ड़े लेकिन कोई जो है सही हो करने के लिए कोई तया नहीं था इसलिए मजबूर होकर कि जो अपना खेद हम बेचती है हरीकेश मौर 15 साल की उम्र में मेराथान के धावक है महें 14 साल की उम्र में हरीकेश साल 2010 में मुंबई ओफ मैराथान में भाग लिया था साल 2011 में 40 किलोमीटर इंटरनेशनल मैराथान में नंगे पैर दोड़कर उन्होंने पांचवा इस्थान हासिल किया था जबकि साल 2015 में उसने नैशनल गेम्स में 4 था इस्थान तो वहीं साल 2015 में ही असोम में हुई 10 किलोमीटर मैराथान में विजेता बन अपनी प्रतिवा का लोहा मनवाया था लेगिन हरीकेश के लिए ये सब इतना असान नहीं था घर चोड़ने के बाद हरीकेश ने संघर्श का इकलमबा दोर रखा अपनी प्रतिवा और लगन के बल पर हरीकेश आर्थी तंगी के बावजूत जिस तरह अमेरिका में डटे हुए हैं वो गाओं और आसपास के युवाओं के लिए प्रेणना श्रोत है और वो दी दूर नहीं जब वो अपने जजबे के बलबूते देश के ओलमबिक में गोल्ड मेडल जीतने में सफल होगी एबिपी गंगा के लिए गोरकपुर से नीरस्ट्रिवास्तों के रिपोर्ट आज राश्ट्री विग्यान दिवस है से में हम आपको मिलवाते हैं गोरकपुर के युवाओं इंजिनियर से जिसने अपने अविशकारों से सभी का ध्यान अपनी तरफा करशित किया है युवाओं इंजिनियर राहुल सी ने कैसा ड्रोन तयार किया है जो किसानों से लेकर जवानों तक के लिए बेहद उपी होगी सावित होगा वोईस के जरीए ड्रोन को कमांड देते हुए ये हैं बारहुवी के छातर राहुल से जो गोरकपुर के दिव्वे नगर के ABC पबलिक स्कूर में पढ़ते हैं और मदन मोहन मालविय प्रोधगी की विश्वध्याले के Design Innovation and Incubation Center में युवा व्यज्ञानिक है राहुल ने बेहद कम कीमत में एक ऐसा ड्रोन तयार किया है जो खेतों में दवा का छिड़काव करने में किसानों के लिए बेहद उपियोगी साबित होगा तो वहीं बाढ़ और भूस्खलन में फसे लोगों की जान बचाने के लिए सेना के जवानों की मदद में भी कारगर होगा इस ड्रोन की खासेत यह है कि ये समंदर से लेकर नदी तक की गहराई नाप सकता है कम कीमत के चलते राहुल इस ड्रोन का नाम लो कॉस्ट ड्रोन रखा जिन पौधों को जितनी दवा इस्प्रे करता होगा उतना ही देगा उसमें नहीं की जैसे की जितना पौधे को जरुवत होगा उतना ही दवा देगा ड्रोन बाड में अगर जाएगा तो फिर उसमें जितने लोग फसे होंगे उनके फोटो सहीत और उनका लोकेशन करेंट लोकेशन हमको क्यूई के जरी है मैसेज करेगा हम उसको किलिक करेंगे आसानी से हम देख सकेंगे कि हमारे इतने लोग यहाँ पे फसे हैं तो सेना को हम निकाल सकेंगे लोकास्ट ड्रोन रिमोर्ट सिस्टम से संचालित होता है वहीं ड्रोन को वायस सिस्टम से भी कनेक्ट किया गया है जिससे किसानों को इससे संचालित करने में दिक्कत ना होने पाए इसकी सबसे खास बात यह है कि अलग-अलग भाशाओं को भी समझ सकता है ऐसे में किसान हिंदी और भोचपूरी भाशा में ड्रोन को कमांड दे सकेंगे किसान तो चला नहीं पैगा वो पढ़ा लिखा है नहीं तो हमने उसमें एडवांस फ्यूचर डाला एयर ट्रैफिक कंट्रोलर प्रोग्राम जो मिशन प्लानर के ताहट हमारे वाइस से वो ड्रोन उड़ सकता है भोचपूरी और हिंदी लॉंगेज अभी इंग्लिस इंक्लोड कर रहे हैं इसमें युवा इंजीनियर राहुल सिंग इसके पहले भी बैटरी से चलने वाली और खुद से चार्ज होने वाली बाइक ट्रैक्टर और रोटी मेकर बना चुके हैं अब रुक करते हैं गोंडा का जहां पर जिरे की मैलाएं मैला सशक्ति करण के तहट समूह बना कर सशक्त और आत्म निर्भर बन रहे हैं मैलाओं के इस महिम का जिला पुशासन भी कायल है कोरोना काल में लॉक्डाउन के दौरान जब लोगों की रोजगार छूट रहे थी ऐसे समय में गोंडा के जजरी बलाग के चंदवत पुर गाओं की रहने वाली महिलाएं आगे आएं और समू बनाकर न केवल तरह तरह के उत्पात बनाएं बलकि उनको बाजार में बेच कर आर्थिक रूप से आप निर्भर में बनेगे दरसल चंदवत पुर गाओं के पुरुश ज़्यादातर पुरोहित कर्म से जड़े हुए हैं और जब लॉकडाउन के दौरान मंदिरों के कपाट बंद हो गए तो घर चलाने में दिक्कते आनी शुरू हो गए ऐसे समय में गाओं की महिलाओं में कुछ करने की ललक पैदा हुए और महिलाओं ने कल्याणी और मावैशनों सहायता समू बनाकर अगरबत्ती और नमकीन जैसी चीज़ें बनाकर उन्हें बेचना शुरू किया महिलाओं की इस पहल और हिम्मत को देखकर जिला प्रशासन भी इनकी मदद के लिए आगे आया है गोंडा के मुख्य विकास अधिकारी की माने तो ऐसी महिलाओं को स्टार्टप प्रोग्राम के तहट सहायता राशी की व्यवस्था करवाई गई है और आगे भी कई माधिमों से इनकी मदद की जाएगी कहते हैं कि बुरे वक्त में भी कुछ न कुछ अच्छा चिपा होता है बस जरूरत है उसे पहचानने की चनवत्पुर की महिलाओं ने भी यही किया और कोरोना आपदा के बुरे वक्त में स्वयम सहायता समूँ बना कर न केवल खुद की प्रतिभा को पहचाना बलके आर्थिक रूप से आत्म निर्भर भी बनी संगीत की दुनिया भर में एक से एक बढ़कर दिवाने हैं मगर हरिद्वार की निवासी एक संगीत प्रेमी कलाकार ने अपने घर को ही एक ऐसा रूप दिया जिससे उनका घर लोगों के लिए आकरशनल का केद्र बन गया है आप भी देखिए कि क्या किया संगीत के दिवाने ने यू तो गीज संगीत हर किसी को लुभाता है लेकिन हरिद्वार के रहने वाले राहुल अरोडा की तो मानो इसमें जान बसती है संगीत के प्रती राहुल की दिवानगी का ये आलम है कि राहुल ने अपने पूरे घर को ही गिटार हाउस बना दिया है यूवक राहूल ने ना केवद अपने घर के बाहर के हिस्से पर एक विशाल गिटार बनवाया है बलकि घर के भीतर का लुक भी संगीत के थीम पर है राहूल के घर में आज हर तरह का गिटार है साथी उसके पास प्यानो, ड्रम समेख, तकरीबन हर तरह के आधुनी, वादियंत्र है सिरफ इतना होता है, मेरे पास गिटार है, प्यानो है, वालीन है और कई तरह के इंस्टूमेंट्स में बजा लेता हूँ जितना मुझे आता है, उतना मैं सिखाने में सक्षम हूँ और उतना मैं सिखाने में सबकी हल्प करता हूँ इसमें हमारा सिरफ सोचना इतना सा था, इस गिटार को बनाते वे या यह जो आप कलेक्शन देख रहे हैं मेरे पीछे इस सारा कलेक्शन मैंने एक गिटार चुन-चुन के अपने लिए बजाने के लिए रखा हुआ है वो इसलिए रखा हुआ है कि हर तरह का म्यूजिक हमारे आने वाले यूवा पीडी के सामने दिखाया जाए और उसको बजा के भी सुनाया जाए कि वो है क्या चीज क्यों इतने अलग-अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट्स यूज में आते है गिटार हाउस आज हरिद्वार में आकरशड का केंदर बन गया है इस्थानी लोग भी इसे देखकर अपने बच्चों को संगीत की तालीम देने के लिए राहुल के पास भीज रहे है मैं यहां पापा के साथ गुमता था तो अंकल ने एक घर बनाया था उस पर गिटार बनावा था तो मैं पापा के लेकर यहां आया यहां आकर मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं कीबोर्ड सीखने के इच्छा हुई तो मैं यहां कीबोर्ड सीखने आ गया संगीत को लेकर राहुल की दिवारगी और उनके गिटार हाँस को लेकर लोगों में खूब चर्चा है आज राहुल अरोडा और उनका गिटार हाँस उन बच्चों के लिए प्रेणा का सुरोध बन चुका है जो संगीत में कुछ करना चाते हैं वहीं आर्थिक रूप से कमजूर बच्चों को राहुल बिना पैसे लिए संगीत सिखाते हैं ताकि गरीबी की वज़ज़ से कोई प्रतीबा दब करना रह जाए एबीपी गंगगली हरिद्वार से पंकज राना की रिपोर्ट करनाज में बने सेंटर आफ एक्सिलेंस फार वेज़टेबल आज आसपास के किसानों के लिए किसी वरदान से कम नहीं इस सेंटर की वज़ज़ से नकेवल किसानों को अच्छे वीज़ और पौथे मिल रहे हैं किसानों को अब भी किसी भी मौसम में अच्छी नरसरी के लिए भाग दोड़ नहीं करने पड़ती ये सेंटर किसानों के कैसे मदद कर रहा है ये रिपोर्ट भी भारत इसराइल क्रिशी परियोजना के तै कन्नौश के उमर्दा में बन रहे सेंटर ओफ एक्सलेंस फोर वेजिटेवर्ट आज किसानों की आय दोगनी करने पियमोदी के सपने को साकार करने में एक मील का पथर सावित हो रहा है इस सेंटर में नाकेवल आधोनिक तरीकों से सबजी और फलों के पौदे तयार किये जा रहे है बलकि पौदों को तयार करने में यूरिया, हाथ की जग़, जैविक हाथ का प्रेयोग किया जा रहा है जिससे शुद्ध और पौस्टिक पैदावार मिल ही रही है साथी कैसान सेंटर से पौदे लेकर लागस से तीन गुनालाब कमा रहे है वही सेंटर में पौदे लेने आए किसानों की माने तो सेंटर में रोग रहित पौदे मिलते हैं जो खेदों में जल तयार हुकर सबजियो और फलू का उतपादन करने लगते है जिससे उनकी आयमें दो गुना से जादा बढ़ोत्री हुई है आज सेंटर ओफ एक्सेलेंस फॉर वेजिटेबल से ना केवल किसानों को फाइदा हुरा है बलकि बेरोजगारों को यहां रोजगार भी मिल रहा है सेंटर से काम करने वाली महिलाओं ने बताया कि घर का खर्श नहीं चलता था लेकिन यहां महिने में पाच हजार रुपे मिल जाते हैं उससे उनका अच्छा गुजारा हो रहा है इनसान की धर्व में आस्था अक्सर उसे उससे कोई ना कोई गलत काम करने से रोग देती है और कभी कभी आस्था परियावरन संरक्षन में एक बड़ी भूमी का निभाती है ऐसा ही कुछ बाकिया देखने को मिलता है गाजीपूर जन्पत के सोनरिया जंगल में जहां के ग्रामी हुर अपनी आस्था के जलते इस जंगल में न तो कई पेड काड़ते न इस जंगल से लकडिया ले जाते और इसकी वज़य से ये जंगल हमेशा हरा भरा बना रहता है आस्था में बड़ी शक्ति होती है और ये शक्ति अक्सर इंसान से वो काम करवा लेती है जिसे वो खुद की मर्जी से नहीं करना चाहता है कम से कम गाजीपुर के एक मात्र जंगल सुनहरिया वन के लिए ये बात बिलकुल सटीक बैठती है सुनहरिया वन की खासियत है कि इसके आसपास के गाउं के रहने वाले ग्रामीड अपनी आस्था की वज़े से वन संपदा के साथ कोई छेचाड नहीं करते हैं दरसल गरामीडों की वन में स्थापिच सिद्ध बाबा और शहीद बाबा में अटूट आस्था है और उनका विश्वास है कि इस वन के साथ साथ खुद इनके परिवारों की रक्षा भी सिद्ध और शहीद बाबा खुद करते हैं इसलिए हिंदू हो या मुस्लिम दोनों समुदाय के लोग वन की लकडी या किसी भी संबदा को वन से बाहर नहीं ले जाते हैं सिब 36 एकड़ में फैले सुन हरियावन के शुरुआत में ही सिद्ध बाबा का मंदिर मिलता है तो वहीं शहीद बाबा का मजार और मस्जद जंगल और सीधरु करते हैं वारानसी का जहां पर इस वक्त मुख्यमंत्री योगी आधितनास्थ समुधित करने करातन आध्यात्मिक और सांस्क्रिटिक विरासत को अच्छोंडे बनाई रखते हैं जिस एक नए देज और वोज के साथ दिखाई दे रहा है वह एक घोसे की कासी है जो दुनिया का मार्क दर्संद नकिवाद आध्यात्मिक छेत्र में बनकी भौतिक विकास की मुनाकांसा को पूर्थी कैसे कैजा सकता है इसका दिख्दर्संदी कासी करेगी और कासी ने बिगत 6 वर्सों के अंदर मजबूती से उस दिसामें कदम बढ़ाएंगे मैं कासी रास्यों आप सब वाई दे से अविना इंदर करता हूं आप सब को में बढ़ाई देता हूं आज कका ये प्रभुत जनों के साथ सामाजिक्स सांस्क्रफिक्स्पट्वनों की प्रभुत जनों के साथ रास्तियस देट्सिय कस मधा में अबुए सब्सक्राइध करेट और मैं इस बात कादर्रे क्या किढए की जनता की आसा और आकानसाओं के उन्रूप हो सके हैं प्रधान मुत्री जी का मार्ग परसल इसके लिए निरंतर प्राफ्त होता है आपने करोमा कावखंड में भी देखा होगा कि लॉक टाउन था उस दोरान भी कासी वासियों से प्रधान मुत्री जी ने सीखे संबाद किय गया था और जैसे ही रुट विए प्रारण हुई ती उन्होंने कासी में आकर के कासी की योजनाओं पूर्ध रूप देते वे उनका मुकार्वन भी क्या देव निव किमावणी के असरपर कासी से करोमा सब्सक्राइब करने के साथा यही वासियों पोभी अपने चुड़ कि इसलिए मैंने स्वेम वास्टेट देखते से इस बारे में बहुत किया था कि सीधा संबाद आपका 80 वास्टियों के साथ हो क्योंकि 80 में वास्टेट भाद आपका यह पहला अगमन है कि तो वारासी में मुख्यमंत्री योगी आदे तिनात संब्सक्राइब कर रहे हैं यहां पर वक्त ब्रीक का है